रक्षा क्षेत्र में भारत और साथ ही साथ Ukraine दोनों एक साथ कोऑपरेशन के साथ आगे बढ़ेंगे। वहीं ख़ास तौर पे फूड डिप्लोमेसी जो बहुत बड़ा मुद्दा हो सकता है, उस पर भी बातचीत संभव है, क्योंकि भारत एक एग्रीकल्चर इकोनॉमी है और जिस तरह से यूनाइटेड नेशंस का ये मानना है कि फूड सिक्योरिटी में Ukraine का बहुत बड़ा योगदान है उसके ग्रेन्स की वजह से, तो उस लिहाज से क्या फूड डिप्लोमेसी पर कुछ देखने को मिलेगा, रक्षा उपकरणों पर कुछ देखने को मिलेगा, ये अहम सवाल है। ये दौरा बेहद अहम है क्योंकि भारत Ukraine के संबंधों का इतिहास बहुत पुराना है। उन्नीस सौ बानवे में कीव में अपना दूतावास भारत ने खोला था और फिर Ukraine ने उन्नीस सौ तिरानवे में, और बीते वर्षों में कई उच्च स्तरीय दौरे तो हुए हैं, लेकिन जिस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जो ये यात्रा है उससे क्या कुछ निकल कर सामने आएगा, इसकी आ, इस पर दुनिया भर की निगाहें हैं। Ukraine के नेता भी भारत आए, व्यापार, विज्ञान और टेक्नोलॉजी और सांस्कृतिक आदान प्रदान बेहद हुए, क्योंकि जो टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र को लेकर एक हिचक थी वो तमाम जो मल्टीलैटरल फोरम्स हैं उस पर कहीं ना कहीं मिटती हुई नज़र आई है। और Ukraine के बारे में एक बहुत ख़ास बात वो ये है कि ये पहली आधिकारिक यात्रा है। इससे पहले जो मुलाकात व्लादिमीर ज़ेलेंस्की से प्रधानमंत्री की हुई वो जी सेवन की साइडलाइंस मीटिंग थी, यानी जापान में एक बार, और उसके बाद हुई थी अभी हालिया जब जी सेवन की बैठक संपन्न हुई इटली में, यानी कि वो साइडलाइन बैठक थी। तो उस लिहाज से देखा जाए कि अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर भी आमतौर पर भारत और Ukraine ने एक दूसरे का समर्थन किया है। और Ukraine से जुड़े संघर्षों, विशेष रूप से रूस Ukraine तनाव के मामले में भारत ने घनिष्ठ संबंधों के कारण एक तटस्थ रुख हमेशा से अपना कर रखा। तो भारत और Ukraine ने रक्षा क्षेत्रों में भी सहयोग दिया, क्योंकि Ukraine ने भारत को कई सैन्य उपकरण है उसकी सप्लाई की है, और ख़ास तौर पर भारतीय सैन्य विमान और जो टैंकों का आधुनिकीकरण है वो इसमें शामिल है। इस लिहाज से भारत के कई जो छात्र हैं बड़ी बड़ी संख्या में वो पढ़ाई के लिए Ukraine जाते हैं। ख़ास तौर पर जिस तरह से मेडिकल की पढ़ाई करने के लिए Ukraine एक लोकप्रिय जगह है जहां पर भारतीय छात्र जो हैं वो Ukraine में पढ़ते हैं। तो उस लिहाज से देखा जाए तो दोनों देशों के संबंधों को महत्व देने के लिए और ख़ास तौर पर क्या एक अलग लीडरशिप के लिहाज से जब दोनों नेता मिलेंगे तो कूटनीतिक, रणनीतिक और स्ट्रेटेजिक रूप से किस तरह का वक्तव्य साझा तौर पर सामने आता है, ये देखना होगा। क्योंकि लगातार ये बात सामने है कि प्रधानमंत्री कई फोरम्स पर कह चुके हैं कि आज का जो सिनेरियो है, जो दृष्टिकोण है या जो परिदृश्य है, वो युद्ध का नहीं बुद्ध का है, और कुछ भी हासिल करने के लिए कॉन्फिडेंस बिल्डिंग डायलॉग और साथ ही साथ बातचीत, डिप्लोमेसी एक अहम रामबाण है, ना कि रणभूमि में इस तरह के फैसले लिए जा सकते हैं। तो इस लिहाज से ये जो।